Hello friends, how are you? Today we are starting a new book that is calculus for BSc 1st year. और आज इस बुक का भाई आप जो चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं वो है limit, Continuity and डिफरेंशिएबिलिटी। उसके अलावा भाई बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछते हैं कि सर आपने कौन-कौन सी बुक स्टार्ट की हुई है BSc 1st year वालों के लिए। तो मैं बता दूं भाई BSc 1st year वालों के लिए मैथ की आपने तीनों बुक स्टार्ट की हुई है। एल्जेब्रा, इसकी आप फर्स्ट यूनिट कर रहे हैं, सॉलिड ज्योमेट्री, इसकी जर्नली मैंने भाई दो यूनिट आप लोगों को करवा दी। उसके बाद कैलकुलस आज आप स्टार्ट कर रहे हैं। उसके बाद फिजिक्स की बात की जाए तो फिजिक्स के अंदर भाई मैंने दोनों बुक स्टार्ट की हुई है। मैकेनिक्स के बारे में बात करें तो मैकेनिक्स की भाई मैंने जर्नली दो यूनिट कवर कर ली है। उसके बाद अब आप इलेक्ट्रिसिटी को कंटिन्यू करने वाले हैं, इसकी भी एक या दो वीडियो मैंने डाल दी है। उसके अलावा बीएससी सेकंड ईयर वालों के लिए मैथ और फिजिक्स वो भी वीडियो आप लोगों को मिल जाएंगे, प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हो या आई बटन पे चले जाना भाई, यहाँ पर भी मैं आप लोगों को वीडियोस के लिंक दे दूंगा तो वहां से भी आप लोग देख सकते हो। तो अब आते हैं भाई अपने चैप्टर के ऊपर, limit, Continuity and डिफरेंशिएबिलिटी। उसके अलावा भाई कमेंट आ रहे थे मेरे पास, सर क्या सो गए आप, वीडियो को क्यों नहीं डाल रहे? तो भाई मैं बता दूं थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो गई थी, उंगली से लिखा नहीं जा रहा था, ठीक है, अब लिखा जा रहा है दूसरी उंगली से, तो राइटिंग थोड़ी सी गंदी आएगी, थोड़ा एडजस्ट कर लेना, बाकी मैं संभाल लूंगा, ठीक है। अब बात आती है भाई लिमिट की। तो इसके अंदर है ना एक फेमस डेफिनेशन है, आप लोगों ने नाम भी सुना होगा, Epsilon Delta Definition. जिसको ये Epsilon Delta Definition समझ में आ गई ना, वो पूरे लिमिट के अंदर मार नहीं खाएगा। अब आप लोगों को क्या करना है, जो मैं आप लोगों को डेफिनेशन समझाऊंगा ये करनी है, साथ में जो क्वेश्चन करवाऊं ना उनको दो बारी करके देख लेना भाई, तीन, तीन या चार एग्जाम्पल कराऊंगा मैं आप लोगों को, उनको क्या करना दो बारी कर लेना, मैं गारंटी लेता हूं भाई ये डेफिनेशन में दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। जो मेरे स्टूडेंट है सॉलिड ज्योमेट्री वगैरह देख रहे हैं उनको पता भी होगा। अब बात करते हैं भाई इस डेफिनेशन के बारे में, ठीक है। तो डेफिनेशन क्या है, let a function f x is define in deleted neighbourhood of a. कोई फंक्शन है भाई वो कहां पर डिफाइन है, डिलीटेड नेबरहुड ऑफ ए। अब इस लाइन का मतलब क्या है, देखो ये मेरे पास कोई एक लाइन है, इसके ऊपर ये पॉइंट है ए, इस ए के डिलीटेड नेबरहुड में कोई मेरे पास फंक्शन है एफ एक्स, वो क्या है, डिफाइन है, ठीक है। नेबरहुड मतलब इसके जो यहाँ पर पॉइंट्स हैं, कोई भी इसके पड़ोस में पॉइंट है, उनके ऊपर कोई फंक्शन है एफ एक्स, वो क्या है, डिफाइन है, ठीक है। तो मैं मान लेता हूं भाई इस पॉइंट को ए माइनस डेल्टा और इस पॉइंट को ए प्लस डेल्टा। तो ये ऐसे दो पॉइंट है, यानी कि यहां से ए तक जाता हूं और ए प्लस लैम्डा से ए तक जाता हूं, तो इस इंटरवल में जो मेरा फंक्शन है एफ एक्स वो डिफाइन है, ठीक है। यहाँ पर आप लोगों को एक बात याद रखनी है, जो ये मेरा पॉइंट है ए, ये इंक्लूड नहीं है ए से इस साइड और ए से उस साइड ही फंक्शन डिफाइन है, ए के ऊपर फंक्शन डिफाइन नहीं है। ठीक है, ये बात आप लोगों को हजम नहीं हुई होगी, तो एग्जाम्पल सुन लो। Limit x tending to two x square minus four upon x minus two. तो अब क्या कर रहा हूं भाई, मैं x की जगह पे टू पुट कर रहा हूं, तो करो पुट x की जगह पे टू, तो ये क्या आ जाएगा टू का square four minus four upon two minus two. तो ऊपर भी जीरो और नीचे भी क्या आ गई जीरो, तो जीरो बाई जीरो क्या होती है, इनडेटर्मिनेंट फॉर्म। ठीक है, ये भाई इनडेटर्मिनेंट फॉर्म जनरली सात तरह की होती है। आप लोग बीएससी सेकेंड ईयर में आप लोगों के पास आएगा एडवांस कैलकुलस का मैथ, उसका चैप्टर नंबर थर्ड है इनडेटर्मिनेंट फॉर्म, उसके अंदर ये पढ़ने को मिलेगा। ठीक है, ये देखो भाई, जब मैंने फंक्शन के अंदर x की जगह टू पुट किया तो ये फंक्शन क्या आ गया, नॉट डिफाइन। तो इसीलिए बोल रहा है जब मैं किसी फंक्शन के अंदर उसकी वैल्यू रख दूंगा तो उस पॉइंट के ऊपर वो फंक्शन डिफाइन नहीं होगा, और उसको छोड़ के जो उसके नेबरहुड पॉइंट है उन नेबरहुड पॉइंट के ऊपर वो फंक्शन क्या होगा, डिफाइन होगा। ठीक है, ये डिलीटेड वर्ड यूज किया है, उसका मतलब है ए को हटा दो, नेबरहुड का मतलब है ए के नेबरहुड में। ठीक है, उसके बाद बोला गया है भाई एक रियल नंबर, अगर ये कंडीशन है let a function f x is define in neighbourhood of a, short तरीका भी बताने वाला हूं, एक बार ये डेफिनेशन समझ लो आराम से। Let a function f x is define in the deleted neighbourhood of a, then a real number L is said to be limit of f x. अगर ये वाली कंडीशन है तो मैं L को एफ एक्स की लिमिट कहूंगा as x tends to a. X कहां टेंड कर रहा है, ए के ऊपर। For any epsilon greater than zero there exist delta greater than zero such that, और ये कंडीशन होल्ड करे। ठीक है, एक बार फिर से रिपीट कर देते हैं। एक फंक्शन है जो कि डिफाइन है कहाँ पर, डिलीटेड नेबरहुड ऑफ ए के अंदर, तो आप रियल नंबर एल को एफ एक्स की लिमिट कहेंगे as x tends to a for any epsilon greater than zero, वहां पर क्या एग्जिस्ट करना चाहिए, लैम्डा ग्रेटर देन जीरो, और वो लैम्डा किस तरह से एग्जिस्ट करेगा, एफ एक्स माइनस एल का mod less than epsilon whenever x minus a का मोड लेस देन डेल्टा। ये वाली कंडीशन सेटिस्फाई करेगी तो मैं एल को इस फंक्शन की लिमिट कहूंगा as x tends to a. अगर ये वाली कंडीशन होल्ड करती है तो मैं फंक्शन को लिख सकता हूं भाई limit x tending to a, और ये मेरे पास कोई फंक्शन है f x is equal to L, तो मैं इसको कुछ इस तरह से लिख सकता हूँ। ठीक है, ये तो थी डेफिनेशन। अब मेरी तरफ से सुन लो इसको करना कैसे है। ठीक है, अब आप इसको सोल्व कैसे करेंगे।
याद करवा देते हैं, ठीक है। ये मेरे पास limit x tending to 2 और यहाँ पर कोई ना कोई फंक्शन गिवन होगा x minus four x minus two is equal to कोई भी मान लो, इसको एफ एक्स ही मान लेते हैं, ठीक है। जर्नली बता देता हूँ, x tending to a f x is equal to L. जब मैं x टेंडिंग टू ए यानी कि x की जगह पे a put करता हूं इस फंक्शन के अंदर, जो मेरे को वैल्यू मिल रही है वो क्या मिल रही है, l मिल रही है। कैसे, देखो limit x tending to 2 और कोई फंक्शन है थ्री एक्स प्लस फोर, तो x की जगह पे टू पुट करेंगे, थ्री टू जा सिक्स प्लस फोर क्या मिल रही है, टेन। तो ये कुछ इस तरह की फॉर्म है भाई, ठीक है। ये मैंने जनरल फॉर्म बता दिया आप लोगों को। x की जगह टू पुट करेंगे, x की जगह पे a put करेंगे तो मेरे पास वैल्यू क्या आ रही है, l आ रही है, ठीक है। अब इसको एप्सिलॉन डेल्टा डेफिनेशन में कैसे लिखना है वो ध्यान से देख लेना। सबसे पहले भाई आप लोगों को क्या करना है, एफ एक्स लिखना है। क्या लिखना है, एफ एक्स। अब याद कैसे करना है वो भी देख लो। एफ एक्स लिखना है, अब ये उस साइड प्लस का है ना एल, इस साइड लेके आओ तो एफ एक्स माइनस एल, इसका क्या कर देना है, मोड। मैं याद करना बता रहा हूँ भाई, ये मत समझना इस साइड लेके आएंगे तो ये limit x tending to f f x minus L हो जाएगा, ठीक है। मैं याद करने के लिए बता रहा हूँ कैसे करनी है। एफ एक्स माइनस एल ये लेस देन क्या होगा भाई, एप्सिलॉन होगा। और ये एप्सिलॉन क्या है, कोई रियल नंबर है भाई जो आप अपनी तरफ से मान के चलेंगे, ठीक है, अपनी तरफ से मान के चलेंगे। ये कंडीशन कब सेटिस्फाई होगी, वेनेवर क्या हो, x minus a less than delta हो, ठीक है। x क्या है यहाँ पर गिवन होगा, a जो आप लोगों को x टेंडिंग टू दे रखा है वो लेस देन क्या होना चाहिए, डेल्टा। अगर ये वाली कंडीशन सेटिस्फाई हो जाए तो भाई आप बोल सकते हैं एप्सिलॉन डेल्टा डेफिनेशन से आपने क्या कर दिया, प्रूफ कर दिया, ठीक है। अब इसके अंदर जनरली क्या करेंगे आप, ये वाली चीज लेके चलेंगे, क्या ये वाली चीज लेके चलेंगे और इसको प्रूफ कर देंगे इसके लिए, इसको प्रूफ कर देंगे इसके लिए, ठीक है। अब क्वेश्चन के अंदर कैसे लिखना है वो भी देख लो एक बारी। ये जनरली डेफिनेशन थी भाई जो आप लोगों को पता होनी चाहिए। मैं इसको रफ कर रहा हूं। अब बात आती है डेफिनेशन की, तो मैं सबसे पहले एग्जाम्पल लिख लेता हूं। मेरे पास पहला एग्जाम्पल है भाई, पूरा नहीं लिखने वाला मैं। So by definition that the function, definition कौन सी है भाई अपने पास, एप्सिलॉन डेल्टा डेफिनेशन से प्रूफ करना, मैं लिख ही देता हूँ। राइटिंग थोड़ी सी गंदी आएगी, एडजस्ट कर लेना, ठीक है। एग्जाम्पल है यार, इस उंगली से लिखा नहीं जा रहा, ठीक है। So by definition ये देखो मार्कर ऐसे लिखना पड़ रहा है। So by definition that the function, so by definition that the function fx, fx क्या है मेरे पास, fx की वैल्यू दे रखी है 3x plus four, fx क्या दे रखा है 3x plus four, has limit 10, has limit 10 as x tends to 2, as x tends to 2। तो सबसे पहले जो मेन चीज है ना, आप लोगों को ये वाली फॉर्म बनानी आनी चाहिए, ठीक है। क्या करो, एक लाइन लगा लो रफ वर्क के लिए, ठीक है। ये डेफिनेशन आप लोगों को याद हो गई होगी तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। ये डेफिनेशन क्या थी अपने पास, एफ एक्स माइनस एल का mod less than epsilon whenever mod of x minus a less than delta, ठीक है। मैं इसको रफ कर देता हूँ। तो सबसे पहले भाई क्या कर लेना आपको क्वेश्चन करते टाइम एक लाइन लगा लेनी है यहाँ पर, ठीक है, रफ वर्क के लिए। तो यहाँ पर जो फंक्शन दे रखा है ना उसको लिमिट की फॉर्म में लिखना है। क्या बोल रखा है, x tending to 2, limit x tending to 2, f x क्या दे रखा है थ्री एक्स प्लस फोर, इसकी वैल्यू क्या दे रखी है, हैज लिमिट 10, तो ये वैल्यू क्या दे रहा है भाई 10 दे रहा है, ठीक है। ये कुछ इस तरह से क्वेश्चन दे रखा है। इसको जनरल फॉर्म क्या होती थी अपने पास, limit x tending to a f x is equal to L, is equal to L. इसको कंपेयर किया, एल की वैल्यू क्या आ गई 10, ठीक है। दोनों को कंपेयर किया, एल की वैल्यू क्या आ गई 10, एफ एक्स की वैल्यू क्या है अपने पास, एफ एक्स है भाई three x plus four, f x क्या है थ्री एक्स प्लस फोर, और यहां से ए की वैल्यू क्या आ गई अपने पास, ए की वैल्यू आ गई 2। तो जनरली अपने को करना क्या है, देखो ये वाला फंक्शन लेके चलना है, ये वाला, और उसको इसके लिए प्रूफ करना है। अब प्रूफ कैसे करते हैं, देखो जब मैं f x minus L, L क्या है मेरे पास 10, जब मैं एफ एक्स माइनस टेन करूं तो मेरे पास क्या आ जाना चाहिए भाई, एक्स माइनस ए, एक्स क्या है एक्स और ए क्या है 2, तो मेरे को इस वाले फंक्शन से इस पे जाना है एक्स माइनस टू पे, ठीक है। ये बेसिक सा आइडिया है जो आप लोगों को आना चाहिए इन क्वेश्चन में। अगर ये आइडिया आ जाता है तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली। एक बार फिर से सुन लो। सबसे पहले भाई ये स्टेटमेंट गिवन होगी by the definition so that function f x three x plus four has limit ten as x tends to a. तो सबसे पहले भाई आप लोगों को इस फॉर्म में कन्वर्ट करना है, ठीक है भाई। जल्दबाजी मत करना, आराम से कर लेना, दो चार क्वेश्चन आराम से करोगे तो ये वाला जो पोर्शन है ना इसकी आप लोगों को प्रैक्टिस हो जाएगी, ठीक है। एल क्या है, ए क्या है, एफ एक्स क्या है, तो दिक्कत नहीं आएगी, स्टार्टिंग में ऐसे ही कर लेना। लिमिट एक्स टेंडिंग टू 2, ये बोल रखा है एक्स कहाँ पर टेंड कर रहा है 2 के ऊपर, फंक्शन दे रखा है थ्री एक्स प्लस फोर और उसकी वैल्यू कितनी है 10।
आप लोगों ने जनरल फॉर्म लिखी limit x tending to a f x is equal to L, यहाँ से क्या किया, एल की वैल्यू निकाली, उसके बाद यहाँ से एफ एक्स की वैल्यू निकाली थ्री एक्स प्लस फोर, उसके बाद ए की वैल्यू निकाल ली ए is equal to two. उसके बाद अब आप लोगों को क्या करना है भाई, f x minus ten, f x की वैल्यू क्या है ये, यहाँ पर वैल्यू रखनी है और इस वैल्यू से यहाँ पर चले जाना, कहाँ पर, एक्स माइनस टू पे। तो कैसे करना है, सॉल्यूशन देखो, ठीक है, सॉल्यूशन देखना भाई। Let epsilon greater than zero be a real number, be any real number. अगर नंबर पूरे चाहिए तो आप लोगों को फर्स्ट ऑफ ऑल ये वाली लाइन लिखनी है, और ये मैंने आप लोगों को बताया था, आप एप्सिलॉन एक रियल नंबर लेके चलेंगे और उसके लिए क्या एग्जिस्ट करना चाहिए, लैम्डा एग्जिस्ट करना चाहिए greater than zero such that कुछ इस तरह से, ठीक है। तो अपन ने क्या किया, let epsilon greater than zero be any real number, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूं, बाय डेफिनेशन, यानी कि इसके ऊपर डेफिनेशन लगा रहा हूं। डेफिनेशन कौन सी, ये वाली। तो ये डेफिनेशन क्या बोलती है, mod of f x minus L, ये क्या होना चाहिए, इक्वल टू क्या होगा, देखो f x minus L, f x क्या है, three x plus four, f x है मेरे पास three x plus four minus L, L क्या है मेरे पास टेन, एल क्या है टेन। तो जब मैं इसको सोल्व करूंगा तो ये क्या आ जाएगा भाई, देखो इसको सोल्व किया थ्री एक्स माइनस का टेन प्लस का फोर, ये हो जाएगा माइनस का सिक्स, माइनस का सिक्स। अब इसमें से कुछ कॉमन आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है, क्या कॉमन आ रहा है, थ्री, तो यहां पर क्या बचेगा एक्स, यहां पर क्या बच जाएगा टू। तो ये देखो मैंने क्या बोला था, ये वाला फंक्शन लेके चलेंगे और इसको प्रूफ कर देंगे किसके लिए, x minus two के लिए। अगर ये वाली कंडीशन आ जाए तो मैं बोल सकता हूं भाई किसी एप्सिलॉन के लिए एक लैम्डा एग्जिस्ट कर रहा है इस फॉर्म में। तो ये क्या आ गया, three mod of x minus two. तो अब मैं क्या लेके चलूंगा भाई, mod of f x minus L less than epsilon if three x minus two less than क्या हो, एप्सिलॉन हो, ठीक है। कोई दिक्कत? अब दिक्कत आ रही होगी कि आपने यहाँ पर लैम्डा बोला था, अब लैम्डा क्यों नहीं लिख रहे हो, तो उसके लिए सुनो, ये वाली वैल्यू लेस देन एप्सिलॉन लेके चले हैं, क्या ये वाली वैल्यू लेस देन एप्सिलॉन लेके चले हैं, और ऊपर से इसकी value f x minus L की वैल्यू क्या आ रही है, three mod of x minus two, यानी कि इसकी वैल्यू इसके लिए इक्वल आ रही है। अगर ये वैल्यू लेस देन एप्सिलॉन है तो ये वाली वैल्यू भी तो लेस देन एप्सिलॉन होगी, ठीक है। मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं लिख रहा, तो मैंने क्या किया है, f x minus L less than epsilon if अगर ये लेस देन एप्सिलॉन है तो ये वाली वैल्यू भी तो क्या होगी, लेस देन एप्सिलॉन होगी। यहां से मैं क्या बोल सकता हूं भाई, यहां से मैं बोल सकता हूं कि एफ एक्स, एल की वैल्यू क्या है ten, f x minus ten less than epsilon if x minus two का मोड, और ये मल्टीप्लाई में उस साइड जाएगा तो डिवाइड में, एप्सिलॉन बाई थ्री। ठीक है, अब मैं क्या करता हूं, taking delta is equal to epsilon by three. तो मैं क्या कर रहा हूं, डेल्टा को मान रहा हूं भाई, डेल्टा की वैल्यू क्या है, एप्सिलॉन बाई थ्री। यही तो बोला था किसी एप्सिलॉन के लिए डेल्टा एग्जिस्ट कब करेगा, जब ये वाली कंडीशन हो। ठीक है, डेल्टा एग्जिस्ट करेगा कुछ इस तरह से। तो taking delta is equal to epsilon by three. अब मैं क्या कर रहा हूं भाई, mod of, mod of f x minus ten less than epsilon whenever, whenever mod of x minus two less than delta. और आपा ने क्या किया, डेल्टा की वैल्यू क्या मान ली, एप्सिलॉन बाई थ्री। तो एप्सिलॉन बाई थ्री के लिए एक डेल्टा क्या कर रहा है, एग्जिस्ट कर रहा है। तो यही अपने को क्या करना था भाई, प्रूफ करना था। अब लास्ट में क्या करना है, आपको इस फॉर्म में लिख देना है। तो अगर ये वाली कंडीशन एग्जिस्ट कर रही है तो मैं लिख सकता हूं, तो मैं लिख सकता हूं limit x tending to two three x plus four, ये वैल्यू क्या दे रहा है, टेन दे रहा है। ठीक है, ये आप लोगों को लास्ट में लिख देना है। तो ये सॉल्यूशन है भाई, ठीक है, सॉल्यूशन है। इसी तरह से हर क्वेश्चन होगा, अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो ही आप लोग कर पाओगे। ठीक है, ये चीज़ें सबके लिए नहीं होती है, स्टार्टिंग में कोई एक्सपर्ट नहीं बनता, एक दो क्वेश्चन करोगे चीज़ें आसानी से समझ में आ जाएगी। जस्ट करना क्या है, आप लोगों को ये वैल्यू लेके चलनी है और प्रूफ किसके लिए कर देना है, इसके लिए। ठीक है, ये सिंपल सा लॉजिक है, करना कैसे है वो मैंने आप लोगों को बता दिया। अगर समझ में ना आया हो तो वीडियो को क्या करो, पॉज करो, फिर से वापस वहीं चलो जहां से एग्जाम्पल स्टार्ट किया था और दोबारा से देखो। ठीक है, अब नेक्स्ट एग्जाम्पल करते हैं आप। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखो भाई, एग्जाम्पल टू है, बिल्कुल इसी तरह है। So by definition, so by definition that the function, that the function f x, that the function f x क्या दे रखा है, x square minus nine upon x minus three has limit six, has limit six when x tends to three, when x tends to three। तो सबसे पहले भाई आप लोगों को पता है इसको कैसे कन्वर्ट करते हैं। सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, इसको कन्वर्ट करना है। कन्वर्ट करने के लिए क्या करो, सीट के साइड में लाइन लगा लो, ठीक है, रफ वर्क के लिए। तो क्या बोल रखा है, लिमिट x सिक्स दे रहा है, ये वाला फंक्शन उसकी वैल्यू क्या है, सिक्स है, जब लिमिट क्या हो x टेंडिंग टू थ्री। तो ये बोल रहा है limit x tending to three, जो ये मेरा फंक्शन है एफ एक्स, ये वैल्यू क्या दे रहा है भाई, ये वैल्यू दे रहा है सिक्स, वैल्यू क्या दे रहा है सिक्स। तो यहाँ से देखो जनरल फॉर्म के साथ कंपेयर किया, limit x tending to a, f x की वैल्यू क्या है x square minus nine, f x ही लिख देते हैं यार, is equal to L. A की वैल्यू क्या आ गई थ्री, देखो दोनों को कंपेयर किया, ए की वैल्यू क्या आ गई थ्री, यहाँ पर दोनों को कंपेयर किया तो एल की वैल्यू क्या आ गई सिक्स। एफ एक्स क्या दे रखा है, एफ एक्स दे रखा है x square minus nine upon x minus three, ठीक है, ये क्या दे रखा है, एफ एक्स दे रखा है। अब आप लोगों को क्या करना है, साइड में मोड वाला काम कर लेना है, माइनस एल, एल क्या होता है अपने पास six less than epsilon whenever mod of x minus a, a क्या है अपने पास थ्री लेस देन क्या हो डेल्टा हो, यानी कि ये वाला फंक्शन लेके चलना है और इसको इसके लिए क्या कर देना है, प्रूफ कर देना है। तो सबसे पहले सॉल्यूशन में फर्स्ट लाइन आपको क्या लिखनी है, let epsilon greater than zero be any real number, be any real number, ठीक है, या इसको लिख लेना be any given real number. तो बाय डेफिनेशन, बाय डेफिनेशन मैं क्या लिख सकता हूं, mod of f x minus L. तो एफ एक्स क्या है मेरे पास, x square minus nine upon x minus three, ठीक है, ये नाइन है भाई, माइनस एल, एल क्या है मेरे पास, एल कितना है सिक्स। अब इसको सोल्व करो, सोल्व कैसे करोगे, एलसीएम ले लो, एलसीएम ले, लेंगे तो x माइनस थ्री, ठीक है, यहाँ पर क्या आ जाएगा x square minus nine, x square minus nine minus six x minus plus eighteen. LCM लेके सोल्व कर लो, या इसको एक काम करो, ऊपर वाली क्वाड्रेटिक इक्वेशन आएगी, इसके रूट बनेंगे, इसको डायरेक्ट ही लिख दो। आप लोगों को पता होगा a square A square minus B square, अगर ऐसा हो तो उसको आप क्या लिख सकते हैं, ए प्लस बी और ए माइनस बी। तो यहाँ पर देखो A square minus B square यानी कि ए क्या है एक्स स्क्वायर, इसको मैं नाइन को क्या लिख सकता हूँ थ्री का स्क्वायर, तो ये क्या हो जाएगा भाई एक्स प्लस थ्री और एक्स माइनस थ्री, ठीक है। इसकी जगह क्या लिख दिया एक्स प्लस थ्री और x minus three upon x minus three into six. तो x माइनस थ्री से x माइनस थ्री कैंसिल हो गया और बाहर क्या चल रहा है अपने पास मोड चल रहा है, ठीक है। इसको मैं नीचे लिख रहा हूँ, यहाँ पर क्या बच गया x प्लस थ्री माइनस का सिक्स और ये क्या हो जाएगा भाई, ये हो जाएगा x माइनस थ्री। तो यही तो था, देखो यहाँ पर एफ एक्स माइनस सिक्स लेके चले थे और यहाँ पर क्या मिल जाएगा x माइनस थ्री, ठीक है। ये चीजें ध्यान रखना, ये वाला लेके चलेंगे और इसको प्रूफ कर देंगे इसके लिए। तो मैंने ये वाला फंक्शन लिया और इसको प्रूफ कर दिया इसके लिए, ठीक है। तो अगर अब अपने पास डेफिनेशन लगाते हैं, फिर से एक बार रिपीट कर देते हैं, f x minus L, f x क्या है मेरे पास ये वाला फंक्शन, माइनस एल, एल क्या है सिक्स। मैंने क्या किया भाई यहाँ पर आइडेंटिटी लगा दी, कौन सी, ए का स्क्वायर माइनस बी का square is equal to A plus B A minus B, identity लगा दी। एक्स माइनस थ्री से x minus three cancel out हो गया, x plus three minus six उसको यहाँ पर लिख लिया, x plus three minus six, तो माइनस का सिक्स प्लस का थ्री माइनस का थ्री। तो अब आपने क्या किया भाई देखो f x minus L, L क्या है मेरे पास सिक्स है, एफ एक्स माइनस सिक्स अगर लेस देन एप्सिलॉन है तो मैं कह सकता हूं एक्स माइनस थ्री भी क्या होगा लेस देन एप्सिलॉन होगा। मैंने क्या किया भाई एफ एक्स माइनस एल को क्या मान लिया लेस देन एप्सिलॉन मान लिया, तो मैं क्या बोल सकता हूं भाई एक्स माइनस थ्री भी क्या होगा लेस देन एप्सिलॉन होगा, ठीक है। अब मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूं टेकिंग, ये सेम टू सेम स्टेप है भाई जो आप लोगों को करनी है, taking epsilon is equal to lambda, taking epsilon is equal to lambda, तो यहां से बोल सकता हूं भाई f x minus six less than epsilon whenever whenever x minus three क्या हो भाई लेस देन लैम्डा। देखो कंडीशन आ गई, सेम टू सेम डेफिनेशन थी ना अपने पास, ये वही कंडीशन आ गई। तो मैं इस फंक्शन को कैसे लिख सकता हूं, जो आपने स्टार्टिंग में लिखा था ना इसको अब यहां पर लिख दो, limit x tending to six x square minus nine upon x minus three is equal to six. तो मैं इसको कुछ इस तरह से लिख सकता हूं। तो ये आप लोगों का सॉल्यूशन हो गया। यही भाई आप लोगों के पास Epsilon Delta Definition है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चंस एक दो और कर लेते हैं भाई, using epsilon delta definition. Next question question है, अगर किसी को समझ में नहीं आ रहा है तो वीडियो को दोबारा देखो। प्रूव that, proof क्या करना है भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन है। अब अपने को डायरेक्ट फॉर्म दे दी, Using example 3, using epsilon delta definition, using epsilon delta definition, prove that, क्या प्रूफ करना है भाई, prove that limit x tending to 1, limit x tending to 1 x cube minus 1 upon x square minus 1 is equal to three by two. तो ये अपने को प्रूफ करना है भाई Epsilon Delta Definition से। तो अपना वही काम है भाई, सिंपल सा, क्या करो, जर्नल फॉर्म लिखो। जर्नल फॉर्म क्या होती है, limit x tending to a f x is equal to L. तो यहां से इसको कंपेयर करो, ए की वैल्यू क्या आ गई मेरे पास, ए की वैल्यू आ गई मेरे पास 1, एल की वैल्यू क्या आ गई भाई थ्री बाई टू। उसके बाद एफ एक्स की वैल्यू क्या आ गई मेरे पास, f x is equal to x cube minus one upon x square minus one. ठीक है, अब क्या करो, डेफिनेशन आप लोगों को याद होगी, mod of f x minus L, L यानी कि थ्री बाई टू, मैं एल ही लिख देता हूं, less than epsilon whenever क्या हो, x minus ए, ए क्या है मेरे पास 1, तो अपने पास क्या आना चाहिए भाई लास्ट में, x minus one आना चाहिए। किसकी मदद से, f x minus L mod की मदद से अपने पास x minus one आना चाहिए। तो सॉल्यूशन, <coughs> सॉरी गाइस, पहली line, let epsilon greater than 0 be any given real number, be be any given real number. भाई जिसने ये वीडियो यहाँ तक आ गया ना, अब उसको ये क्वेश्चन समझ में आने लग गए होंगे। ठीक है, स्टार्टिंग में मेरे को भी पता है भाई थोड़ा बोरिंग लेक्चर होता है ये लिमिट का। अगर डेफिनेशन समझ में आ जाए और क्वेश्चन करने का तरीका पता लग जाए ना, तो भाई ये सबसे आसान चैप्टर है। इसके जो क्वेश्चन है ना, अब जिसको ये समझ में आ गया ना वो कंटिन्यू को, Continuity को भी उड़ा देगा। ठीक है, जिसको ये वाले लेक्चर समझ में आ गए, जो ये फर्स्ट लेक्चर है ये समझ में आ गया, वो Continuity भी उड़ा देगा। ठीक है, आप मेरे साथ बने रहना, फिर मैं बताता हूँ कैसे उड़ाते हैं Continuity को। अपने को सबसे पहले क्या लिखना है, let epsilon greater than zero be any given real number. तो बाय डेफिनेशन मैं क्या लिख सकता हूँ, mod f x minus L. तो एफ एक्स क्या है मेरे पास, x cube minus one upon x square minus one minus L. L क्या है मेरे पास, लिमिट है भाई मेरे पास थ्री बाई टू। ठीक है, ये वाली चीज क्यों कर रहे हैं भाई, मेरी तो प्रैक्टिस है, मैं तो यहाँ पर देख के बता सकता हूँ, ये ए है ये एल है। ठीक है, आप लोग भी प्रैक्टिस करोगे ना तो आप लोगों को भी समझ में आने लग जाएगा। ये ए होता है अपने पास, ये क्या होता है, एल होता है। तो इसको भाई सोल्व करेंगे। सोल्व करने के लिए क्या करो, ए का क्यूब माइनस बी का क्यूब, आइडेंटिटी लगाओ भाई, ए का क्यूब माइनस बी का क्यूब, क्या आइडेंटिटी होती है जल्दी से बोलो, साइड में लिख देते हैं, साइड में लिख देता हूँ भाई। क्या हो गया, एक मिनट रुकना भाई, किस खातर, बस पाँच एक मिनट में है। अरे यार ये एडिट करनी पड़ेगी फिर, पाँच एक मिनट रुक जाइए। ठीक, ये देखो भाई अपने पास फॉर्मूला होता है ए का क्यूब माइनस बी का cube is equal to A plus B, sorry A minus B, और यहाँ पर आता है भाई अपने पास ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस ए बी। ठीक है, ये वाला फॉर्मूला यहाँ लगाओ, कहाँ पर, ए का क्यूब माइनस बी का क्यूब, तो बोलो क्या फॉर्मूला आएगा, ए माइनस बी तो एक्स माइनस वन। ठीक है, उसके बाद अंदर ए का स्क्वायर यानी कि एक्स का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर वन का square plus two sorry plus A B, तो ए बी करेंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा एक्स। ठीक है, अपॉन में क्या चल रहा है भाई अपने पास एक्स स्क्वायर माइनस वन, और यहाँ पर क्या चल रहा है माइनस थ्री बाई टू। अब देखो ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, ए का स्क्वायर माइनस बी का, यार इन आइडेंटिटी को रट लो, ए का square plus B sorry A का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर क्या होता है, ए प्लस बी और ए माइनस बी। तो नीचे वाली टर्म को क्या लिख सकता हूं भाई, ए माइनस बी और ए प्लस बी। तो ये देखो यहां से ये वाली टर्म क्या होगी, कट गई। ठीक है, ये वाली टर्म क्या होगी, कैंसिल आउट। उसके बाद यहाँ पर क्या बच गया, मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ mod of x square plus one plus x upon x plus one minus three by two. ठीक है, अब इसको कैसे सोल्व करेंगे, तो एक काम करो एलसीएम ले लो। क्या करो, एलसीएम ले लो। एलसीएम लोगे तो नीचे क्या आ जाएगा, टू एक्स प्लस वन। तो एलसीएम तो लेना आता होगा भाई, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ two x square plus one plus x minus three x plus one. ठीक है, अब इसको थोड़ा सोल्व कर लो, ये रफ कर रहा हूँ मैं, लिख लेना अगर नहीं लिखे तो। अब इसको सोल्व करेंगे, टू को अंदर मल्टीप्लाई करो, two x square plus two plus two x. ठीक है, यहाँ पर माइनस का साइन अंदर मल्टीप्लाई करो, three x minus three, three x minus three upon two x plus one. अब इसको सोल्व करो, ये टू एक्स यहाँ पर लिख देते हैं, यहाँ पर क्या बचेगा, टू एक्स स्क्वायर तो है ही, टू एक्स स्क्वायर, उसके बाद प्लस का टू माइनस का थ्री, तो ये हो गया अपने पास माइनस का वन, प्लस का टू एक्स माइनस का थ्री एक्स, ये आ गया माइनस का x upon two into x plus one, two into x plus one. ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ गई भाई, इसके रूट निकाल लेना, मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ, ठीक है। इसके रूट्स क्या आएंगे, इसके रूट्स आ गए अपने पास x माइनस वन और एक आ गया अपने पास two x plus one upon two x plus two, नीचे वाले टू के अंदर मल्टीप्लाई कर दी। तो एक चीज बताओ भाई, यहाँ पर जो माइंड लगाना आप लोगों को लास्ट केस में आके, वो क्या माइंड होगा। देखो यहाँ से आप लोगों को पता चल गया कि मेरे को क्या चाहिए भाई, मोड x माइनस वन चाहिए, x माइनस वन का क्या चाहिए, मोड चाहिए। तो यहाँ से मेरे को कौन सी टर्म हटानी है, यहाँ से मेरे को ये वाली टर्म हटानी है भाई, two x plus one upon two x plus two. तो यहाँ से इसको कैसे हटा सकते हैं, इसको हटाने के लिए आप लोग क्या करें, ये जो टर्म होती है ना two x plus one two x plus two less than one होगी। क्यों होगी, इसका जो मोड है वो लेस देन वन होगा। क्यों होगा, ध्यान से सुनना। x की जगह मैं वन क्या पुट कर रहा हूँ, वन पुट कर रहा हूँ भाई। x की जगह अगर मैं वन पुट करता हूँ तो मेरे पास क्या आएगा, ऊपर टू प्लस वन यानी कि थ्री, और नीचे क्या आएगा, x की जगह वन पुट किया तो फोर। तो ये देखो ये टर्म क्या आ रही है भाई, लेस देन वन आ रही है, ठीक है। सिमिलरली टू पुट करके देखो, जब मैं इसकी जगह टू पुट करूंगा तो ऊपर क्या आ जाएगा, फोर प्लस फाइव, नीचे क्या आ जाएगा फोर और टू सिक्स। तो ये टर्म क्या आ रही है, लेस देन वन। तो मैं इसको लिख सकता हूँ, जो ये वाली टर्म है ये मेरी क्या आ रही है, लेस देन वन आ रही है। जो ये वाली टर्म है मेरी क्या आ रही है, less than x minus one आ रही है, ठीक है। मैं यहाँ लिख देता हूँ, ये वाली term equal to equal to less than क्या आ रही है, mod of x minus one आ रही है, ठीक है। तो देखो लास्ट में अपने को ये मिल गया। अब यहां से क्या लेके चलेंगे, यहां से अगर ये वाली value f x f x minus L less than epsilon है तो मैं क्या कह सकता हूं, ये वाली टर्म x माइनस वन ये भी क्या होगी, लेस देन एप्सिलॉन होगी, ठीक है। इसी से अपने पास ये वाली टर्म आई है, ठीक है, इसी से ये वाली टर्म आई है। तो अगर ये वाली चीज एग्जिस्ट करती है तो मैं बोल सकता हूं f x minus L less than epsilon है, तो यहां से क्या आएगा, if mod of x minus one is also less than epsilon. तो यहां से आप क्या करेंगे, taking epsilon is equal to delta. तो यहां से क्या लेके चलेंगे, taking epsilon is equal to delta. तो मेरे पास जो कंडीशन है वो क्या होगी, मैं यहां पर लिख देता हूं भाई, ऊपर रफ कर रहा हूं इसको।
तो मेरे पास जो कंडीशन है वो क्या होगी, f x minus L, L क्या है three by two less than epsilon whenever mod of x minus one is also less than delta. तो ये मेरे पास क्या हो गया भाई, डेफिनेशन से प्रूफ हो गया। तो यही तीन चार स्टेप हैं भाई जो आप लोगों को क्या करने हैं, फॉलो करने हैं। इससे जो नेक्स्ट एग्जाम्पल है भाई वो मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में कवर करवाता हूँ, ठीक है। बता देना नेक्स्ट एग्जाम्पल हो गई हो गई तो अपन नेक्स्ट एक्सरसाइज स्टार्ट कर देंगे, अगर नहीं हुए तो आप लोगों को जो बचे हुए एग्जाम्पल है वो अपन नेक्स्ट वीडियो में कवर कर लेंगे। Thanks for watching Creative Study Ak, और चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।